हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल KAVINDRA BHAIYA पर। तो दोस्तों, आज हम लोग कक्षा आठ का महान व्यक्तित्व पढ़ेंगे। आज हम लोग पाठ तेरह पढ़ेंगे। हमारे पाठ का नाम है गुरु गोविंद सिंह। तो आज हम लोग इस पाठ का सारांश देखेंगे। चलिए देखते हैं। गुरु तेग बहादुर के पुत्र तथा उत्तराधिकारी गुरु गोविंद सिंह का जन्म सन सोलह ईस्वी में पटना, बिहार में हुआ। देखिए दोस्तों, जो गुरु गोविंद सिंह हैं, उनके पिताजी का नाम तेग बहादुर था। गुरु गोविंद सिंह का जन्म सोलह ईस्वी में पटना में हुआ था। चलिए देखते हैं आगे। उन्हें दस वर्ष की अवस्था में गुरु की गद्दी मिली। ठीक है, इनको दस वर्ष के जब ये थे तभी इनको गुरु की गद्दी मिली थी। वे सैनिकों की भांति घुड़सवारी करते और तलवार चलाते थे। जो हमारे गुरु गोविंद सिंह जी हैं वो सैनिकों की भांति ही घुड़सवारी करते थे और तलवार भी चलाते थे। इतना ही नहीं, कुछ राजकाज भी होने लगा। बल्कि इतना ही नहीं और भी कुछ काम करने लगे, जैसे राजकाज में जो काम आते हैं। आगे देखते हैं, इनके शिष्य इन्हें भेंट देते थे और इनके जो शिष्य लोग थे उनको कुछ कुछ भेंट देते थे। इनके शिष्य तथा दरबारी उन्हें सच्चे बादशाह कहते थे। जो इनके शिष्य और दरबारी लोग थे वो गुरु गोविंद सिंह को सच्चे बहादुर भी कहते थे। गुरु गोविंद सिंह सिखों के आग्रह पर आनंदपुर आ गए, जो गुरु तेग बहादुर की राजधानी थी। देखिए दोस्तों, गुरु गोविंद सिंह सिखों के आग्रह करने पर यहाँ पर आ गए। कहाँ पे? तो आनंदपुर, ठीक है, आनंदपुर आ गए थे, जो तेग बहादुर की राजधानी थी। आगे देखते हैं, यहाँ बीस वर्ष तक रहकर धर्म ग्रंथों को अध्ययन किया। यहाँ पे इन्होंने बीस वर्ष रहा और धर्म ग्रंथ का भी अध्ययन किया था। ये अच्छे कवि और विचारक थे। ये एक कवि भी थे। आगे देखते हैं, इनके द्वारा रचित चंडी चरित्र और चंडी का वार वीर रस के सुंदर काव्य हैं। वीर रस के सुंदर काव्य इनके कौन कौन से हैं? तो चंडी चरित्र और चंडी का वार। आगे देखते हैं, इन्होंने एक पुस्तक विचित्र नाटक भी लिखी। इनके द्वारा लिखी गई पुस्तक थी विचित्र नाटक, जिसके द्वारा लोगों में उत्साह भरने की चेष्टा की। इस पुस्तक के द्वारा इन्होंने लोगों के मन में उत्साह भरने की इन्होंने चेष्टा की थी। ठीक है, आगे देखते हैं। सन उन्नीस सौ सोलह सौ छाछठ ईस्वी में बैसाखी के दिन में इन्होंने खालसा पंथ अथवा सिख धर्म की स्थापना की। सिख धर्म की स्थापना कब की थी? तो सोलह सौ छाछठ ईस्वी में बैसाखी के दिन में इन्होंने सिख धर्म की स्थापना की थी। गुरु गोविंद सिंह ने सिखों को पांच वस्तुओं को धारण करना जरूरी बताया। इन्होंने बताया कि जो सिख लोग हैं उनको पांच वस्तुएं धारण करना जरूरी है। तो देखिए दोस्तों, एक प्रश्न किया जाता है कि सिखों के गुरु कौन है? तो ठीक है, तो इसका उत्तर आप लोग लिखेंगे गुरु गोविंद सिंह। आगे देखते हैं कौन कौन सी ये वस्तुएं कौन कौन सी थी, आइए देखते हैं। उन्होंने बताया पहला होना चाहिए केस अर्थात बाल, दूसरा कड़ा, तीसरा कंघा, चौथा कक्षा और पांचवा कृपाण। ठीक है दोस्तों, ये जो है जो सिखों में ये पांच चीज़ें होनी चाहिए। आगे देखते हैं, ये पांच ककार कहे जाते हैं। ये पांचों धारण जो किए रहते हैं उन्हें पांच ककार कहते हैं। आगे, गुरु ने अपने शिष्यों से जाति सूचक शब्द छोड़कर प्रत्येक सिख के नाम के साथ सिंह जोड़ना जरूरी समझा। देखिए दोस्तों, गुरु जो थे उन्होंने यह सोचा कि जाति के सभी सूचक शब्दों को छोड़ दिया जाए और उनके नाम के साथ सिंह लगा दिया जाए। ठीक है, आगे देखते हैं, इस प्रकार सिख संघ संगठित सैनिक बन गए और इसी प्रकार जो सिख थे वो एक संगठित सैनिक बन गए। इससे औरंगजेब जो दक्षिण में था गुरु पर आक्रमण करने का आदेश दिया। देखिए दोस्तों, इससे जो औरंगजेब में दक्षिण में था ने गुरु पर आक्रमण करने का आदेश दिया। गुरु अपने कुछ साथियों सहित बच निकले। गुरु जो आक्रमण किया गया था तो वो कुछ अपने साथियों सहित वहाँ से बच निकले थे। गुरु औरंगजेब से छः सात वर्ष तक युद्ध करते रहे। ठीक है, औरंगजेबों से गुरु छः सात वर्ष तक युद्ध करते रहे थे। इन युद्धों में उनके दो पुत्र मारे गए और दो को सरहिंद से सूबेदार ने दीवार में चुनवा दिया। देखिए, इनके जो दो पुत्र थे वो उस युद्ध में मारे गए और जो दो पुत्र थे उनको सरहिंद के सुरदार ने दीवार में चुनवा दिया था। ठीक है, आगे देखते हैं। गुरु ने फिर साहस और धैर्य नहीं छोड़ा। जो गुरु थे उन्होंने फिर भी साहस और धैर्य को नहीं छोड़ा। औरंगज़ेब ने गुरु को कैद करने का आदेश दिया, लेकिन इसी बीच औरंगज़ेब की मृत्यु हो गई। ठीक है, औरंगज़ेब ने यह आदेश दिया कि गुरु को कैद कर लिया जाए, लेकिन इसी बीच औरंगज़ेब की मृत्यु हो जाती है। आगे देखते हैं, आगे है कि गुरु गोविंद सिंह ने अपने बयालीस वर्ष के अल्प जीवन में अनेक कार्य किए। जो गुरु गोविंद सिंह जी थे उन्होंने अपने बयालीस वर्ष के अल्प जीवन में ही अनेकों कार्य कर दिए थे। भेदभाव मिटाकर और खालसा पंथ की संगठन करके उन्होंने देववासियों को, देशवासियों को नई स्फूर्ति और प्रेरणा दी। देखिए दोस्तों, इन्होंने भेदभाव को मिटाया और खालसा पंथ की स्थापना भी की। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। निसंदेह वे हमारे देश के अमूल्य रत्न थे। बिना संदेह किए बिना वो हमारे देश के एक अमूल्य रत्न थे। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे बात आया था कि खालसा पंथ, तो देखिए खालसा पंथ को कहा जाता है सिख धर्म। ठीक है, तो दोस्तों आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।